आपके पास infinix note 40 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप hotspot की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। फ़ोन में आपको hotspot चेंज करना है, सेटिंग करनी है, तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा और आपको यहाँ पे hotspot एंड कनेक्शन के ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे पर्सनल hotspot पे क्लिक करेंगे, इसे ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद यहाँ पे आपको hotspot सेटिंग पे जाना है। नेम आप यहाँ से खुद से चेंज कर सकते हैं, जैसे कि इतना लंबा नेम नहीं चाहिए, शॉर्ट करना है, कर दिया। और यहाँ पे अपना नाम भी लिख दिया ताकि दूसरे डिवाइस में इसी नाम से शो हो। पासवर्ड में यहाँ पे डिफ़िकल्ट पासवर्ड है काफ़ी, तो यहाँ पे इजी पासवर्ड हम सेट कर लेंगे, ठीक है, ओके। सिक्योरिटी का ऑप्शन आ जाता है, तो सिक्योरिटी का ऑप्शन उस लिए होता है ताकि अगर कोई गेमिंग डिवाइस या पीसी वगैरह से फ़ोन कनेक्ट कर रहे हैं, hotspot कनेक्टिंग में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप ये चेंज कर सकें, जैसे V P two, V P three personal, ये सब। इसके बाद चेक मार्क करके सेव कर लेनी है सेटिंग को। शेयर hotspot का एक ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे क्यू आर कोड दिख जाता है। तो किसी पर्सन को अगर आपको पासवर्ड वगैरह नहीं बताना है, ना एंटर करना है, तो क्यू आर कोड दिखा दो, स्कैन करके कनेक्ट कर सकता है वो पर्सन। और कनेक्शन मैनेजमेंट का एक ऑप्शन आता है, यहाँ पे अगर कोई डिवाइस ब्लैक लिस्ट में है तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप रिमूव कर सकते हैं। अब डिवाइस ब्लैक लिस्ट में डालते कैसे हैं, तो यहाँ पे डिवाइस का नेम आ जाएगा, जो भी कनेक्टेड होगा उस पर क्लिक करोगे तो ब्लैक लिस्ट में चला जाता है, मतलब ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ से आप डाल सकते हो और यहाँ से रिमूव कर सकते हो, ठीक है। अगर कनेक्टेड होगा तो ही शो करेगा यहाँ डिवाइस का name. One time data limit का एक ऑप्शन आता है, इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पे आप डेटा लिमिट सेट कर सकते हैं कि कनेक्टिंग के वक्त आपको कितना एम बी या जी बी आपको शेयर करना है किसी पर्सन को। तो मैंने एक जी बी कर दिया। इसके बाद यहाँ पे एक्सेस होने पे, एक्सीड होने पे मतलब ज़्यादा हो जाएगा, तो टर्न ऑफ या नोटिफाई क्या होना चाहिए, तो मैं सिर्फ यहाँ पे यहाँ पे ये टर्न ऑफ एंड नोटिफाई दोनों वाला सिलेक्ट कर दूँगी। इसके बाद बैक कर लेंगे। एक चीज़ और आ जाता है यहाँ पे, मैक्सिमम कनेक्शन। मैक्सिमम तो दस मोबाइल एक साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं, मिनिमम एक, तो मैं यहाँ पे दो कर लूँगी, तो दो मोबाइल एक साथ मैं कनेक्ट करना चाहूँगी। इसके बाद यहाँ पे टर्न ऑफ ऑटोमेटिकली ऑन रखेंगे, अगर कोई डिवाइस कनेक्ट नहीं है तो ऑटोमेटिक टर्न ऑफ हो जाएगा आपका hotspot. बाकी आप यहाँ पे शॉर्ट डाउन करेंगे तो hotspot का शॉर्टकट मिल जाता है, यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं, और टच एंड होल्ड करके रखेंगे तो फुल सेटिंग वापस से ओपन हो जाती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।